इसके माइने हैं कि इस सम्विधान निर्माण की जब प्रक्रिया शुरू होती है जिस वर्षे भी शुरू होती है जिसका हम आगे विस्तार से अध्यन करेंगे उस दोरान देश की क्या स्थिती थी सम्विधान के लिए जब लोग बादशीत कर रहे होते हैं उस समय देश किस तरह के चोराहे पर खड़ा था उस चोराहे में कौन सी दिशा में जाना है चार सडके हैं एक चोराहे में कौन सी दिशा में जाना है ये परिस्तितियां ही तो टै करती है तो हम थोड़ा सा इस प्रिष्ठ भूमी को भी समझ ले कि परिस्तितियां क्या थी जिस समय ये शुरू होती है प्रक्रिया सम्विधान निर्माण के प्रक्रिया निश्चित रूप से आप इतना जान लीजे कि भारत में सम्विधान निर्माण के प्रक्रिया भारत के स्व और अंग्रेजों ने भी ऐसे फीलर्स छोड़ दिये थे कि भारत अब देर सबेर स्वतंत्र होई जाएगा तो जब ये निर्मान के विशे में विचार विमर्ष होता है उस समय भारत में बड़ी अस्थिर्टा का वातावरण था अविश्वास का वातावरण था अस्थिर्टा और अविश्वास दोनों ये बहुत कम्पलेक्ट कहना बहुत सरल है पर भारत जैसे विशाल का देश में जब कम्यूनिकेशन के माध्यम संचार के माध्यम ऐसे नहीं थे जैसे आज हैं वहाँ पर अविश्वास और अस्थिर् नहीं होती. 1946 के उस माहोल में जब उचित तरीके से, systematic तरीके से समूठान निर्मार्ण की प्रक्रिया शुरू होती है, 1946 से उस माहोल में प्रमुक भारती नेता इस बात से वाकिफ थे कि भारत की जन्ता स्वतंता तो चाहती ही है. कुछ भी हो जाए, अब उसे सतंता चाहिए, अंग्रे जो भारत छोड़ो का नारा इसी के कुछ वश्पूर्व का था, करो या मरो का नारा भी इसी दोरान दिया गया था, ये सब नारे इस बाट के शबूत थे, कि भारती जनता अब येन केन प्रकारेंड स्वतंता के प्रतिक दिर्ड कृताग्य है बिल्कुल उसने ठान ली है कि अब हम स्वतंता लेके रहेंगे और साथ ही अंग्रेजों को हम भारत से आजात करा के रहेंगे भारत से रवाना करा के रहेंगे, भारत को आजाद करा के रहेंगे अब जब एक और भारती जनता की ये अपेक्षा थी स्वतंतरता शह सो पांस सो शह सो वर्षों की एक तरीके से गुलामी दास्ता के इतिहास के बाद जब स्वतंतरता की इतनी ललक थी, उस समय हमारे सामने कौन सी समस्याएं मुह बाए खड़ी थी इसे हम थोड़ा जाने सबसे पहली समस्या, सामपरदाइक दंगे सामपरदाइक दंगे अर्थात कम्यूनल राइट्स सामपरदाइक दंगे जो होते हैं वो ऐसे दंगे जो धर्म आधारित हो जिनकी जड़ धर्म पर हो ऐसे दंगे को कहते हैं सामपरदाइक दंगे ये गलत फहमी नहीं होनी चाहिए कि सामपरदाइक दंगे कुछ खास दो कम्यूनिटी के बीच ही होते हैं ऐसा नहीं हैं किसी भी दो धर्मों के बीच में होने वाले दंगे सामप्रदाइक दंगे कहलाते हैं भारती राष्टी कॉंग्रेस जिसने स्वतनता आंदोलन में माचपूर्ण भूमिका निभाई उसके सामने दो ही राष्टे थे ये तै करने के लिए कि हमें स्वतनता लेनी है या नहीं लेनी है या तो हम स्वतनता लें तो विभाजन के साथ और या हम देश को विभाजित होने से रोकें और देश के अंदर मार काट मच जाए देश के अंदर मार काट मचना यानि ग्रिह युद जैसी स्थिति निर्मित हो जाना दूसरे शब्दों में उन्निस सो पैंतालिस चालिस का भारत एक ऐसा भारत था जहां पर धर्म के नाम पर समाज बढ़ गया था धर्म के नाम पर लोग कुछ भी करने को तैयार थे यहां तक कि ग्रिह युद की संभावना से भी इनकार नहीं किया जा सकता था और ग्रिह युद अर्थाद देश के अंदर के ही दो कम्यूनिटी दो समाज के बीच में लड़ाई होना उसे ग्रिह युद कहते हैं अंदरूनी युद बाहरी युद नहीं ये युद से कम नहीं होता बलकि एक सामानी युद से ज्यादा खतरनाक होता है क्योंकि इसमें जो दोनों ही पक्ष जो लड़ाई लड़ रहे हैं ये दोनों ही सरकार के दुश्मन नहीं है लेकिन दोनों में से एक गलत है तो सरकार के सामने एक बड़ी विशम इस्थिति हो जाती है सामानी युद में तो दुश्मन ही हमारा टारगेट रहता है लेकिन यहां पर ग्रेह युद्ध की स्थिति को टालने के लिए यह जो भयावश स्थिति हो रही थी धर्म के नाम पर जो मारकाट मचने के संभावना थी और मारकाट मच भी रही थी तो यह आखिर क्यों हो रहा था? इस पर हमको नहीं जाना है ये किसी दूसरे विशे का ये किसी दूसरे सब्जेक का विशे है लेकिन हम इतना जान लें कि तत्कालीन भारत सामप्रदाईग दंगों की स्थिति से गुजर रहा था ग्री युद की संभावना से गुजर रहा था बड़ी खतरनाक स्थिति हो गई थी और ऐसा लग रहा था कि भारत के अंदर का ही समाज एक दूसरे से अब लड़ बैठेगा और घंगरेच तो चाहते भी थे उन्होंने ने टेने साल तक जो राज किया उसकी उसकी नीति का अधार ही था डिवाइड एंड रूल भारती समाज को उन्होंने बाट दिया ओठेगा था दो खेमों में और इन दो खेमों को एक दूसरे से लड़वा कर ही इँनोंने अपन ऐसा देश छोड़ गया जहां समाज बढ़ चुका था अंग्रेजों की शाह पर ही बढ़ चुका था तो इसलिए भारती राश्टी कॉंग्रेश ने इस ग्रिय युद्ध के विनाश के टालने के लिए विभाजन स्विकार किया तो विभाजन क्यों स्विकार हुआ इसकी एक भूमी का मैंने संख्यप में आपको दे दी हमने विभाजन क्यों स्विकार किया ऐसा दुनिया के इतिहास में कहीं नहीं हुआ है जहां देश स्वयम स्वेच्छा से विभाजन को अपने देश कोई बटवारे को स्वीकार कर ले भारत का एक मात्रदाहरन है ऐसा लेकिन विवश्टा थी कॉंग्रेस के जो प्रमुख निता थे उनकी सोच थी कि ये जो विभाजन है यदि हम विभाजन करते हैं तो ग्री युद्ध तो टाला ही जा सकता है इसके अलावा विभाजन होने से जो दो विभिन धर्मों के बीच में जो टकराव है वो नहीं होगा और एक धर्मा वलंबी एक देश में दूसरे धर्म के लोग दूसरे देश में रहेंगे इस प्रकार सतंता की प्रक्रिया में कोई खलल नहीं आएगा विभाजन शान्ति पूर्ण होगा ग्रेह युद्ध की संभावना टाली जा सकती है सामपरदाइक दंगों से बचा जा सकता है ऐसा सोचते हुए इन्होंने कांग्रेश ने विभाजन को स्विकार किया उनका ऐसा सोचना था कि पाकिस्तान की मांग यदि हम मान लेते हैं तो पाकिस्तान की मांग लेने से सामपरदाइक समस्या जो है वो खतम हो जाएगी पूर्ण रूपेर उसका समाधान निकल उनकी ऐसी सोच थी कि विभाजन शान्ति पूर्ण होगा उनकी ये सोच थी कि हिंदू और मुसल्मानों के बीच के संबंद जो है वो मैतरी पूर्ण हो जाएंगे क्योंकि ये विभाजन उनकी इच्छा नुसार हो रहा है लेकिन दुर्भागे से ऐसा नहीं हुआ उनकी सोच गलत साबित हुई उनकी सोच का जो आधार था वो कुछ अलग था स्वतनता प्राप्ति के दौरान 15 अगस्त 1947 को स्वतनता मिलती है और उसके बाद चांपरदाएक दंगों का एक रेला चल पड़ता है स्वतनता के बाद 15 अगस्त के बाद होने वाले संपरदाएक दंगे इस बात को स्पष्ट कर देते हैं कि ततकाली नेताओं ने ततकाली इन शासकों ने इस्थिति की जो विवेचना की थी वो बड़ी गलत थी बड़ी भारी भूल थी यानि उनकी समझ गलत निकली क्या समझ के विभाजन शांतिपूर्ण होगा स्वतनता शांतिपूर्ण मिल जाएगी ये सोच बहुत गलत निकली कि इस बात से साबित होता है जिस तरीके से संपरदाइक दंगे उत्तर भारत में विशेश कर हुए उसने इनकी बात को नकार दिया और ये साबित कर दिया कि ततकालीन कंग्रेस के नेताओं की यह सोच बड़ी भारी भूल है कंग्रेस के कंग्रेस जहां भारत की पक्षधर थी मुस्लिम लीग नाम की पार्टी पाकिस्तान की पक्षधर थी पाकिस्तान का निर्माण आखिर मुस्लिम लीग नाम की पार्टी के प्रयासों का परणाम था मुस्लिम लीग मुसल्मान वर्ग का प्रतिने जित्व करती थी मुस्लिम लीग ने इस दौरान बहुत से हिंदुओं को मारा करणों की संपत्ति लूटी बहुत लोगों का मा बेहनों का अपमान हुआ खून की नदिया बही एक तरीके से उस समय के आप द्रिश देखेंगे तो मानवता कराहने लगी यह कहना अतिश हियोक्त नहीं होगी जिस तरीके की मारकाट के द्रिश ततकालीन समाचार पत्रों में ततकालीन रेडियों में और तत्यक्ष दर्शियों द्वारा बताए गए वे बहुत ही खतरनाक थे इन द्रिशियों को लेकर इन घटनाओं को लेकर बहुत सारी फिल्में भी बन चुकी है जो वार्तों में यथार तो नहीं बताती पर यथार थे निकड़ भी है और उन द्रिशियों से साबित होता है सपष्ट की शांतिपूर्ण विभाजन एक मिथ था एक मिथ्या थी सामप्रदाइक सामप्रदाइक तक का जो दानव था वो शांत हो इनी रहा था दिनों दिन बढ़ते ही जा रहा था गांधी जी ने विवश होकर अंततह हिंदू मसल्मानों में सद्भावना थापित करने के लिए कई प्रयास किये और उसमें से एक था उपवास करना गांधी जी ने दिल्ली में मसल्मानों की रक्षा के लिए कई दिन उपवास रखा और हिंदू और चिक निताओं दोरा मुसल्मानों की रक्षा का आश्वासन दिये जाने पर ही उपवास तोड़ा 15 अगस को जब जंडा फैराय जा रहा था सतंता की खुशियां मनाई जा रही थी 200 वर्षियों की अंग्रेजों की गुलामी के बाद जब पूरा देश सतंता की घड़ी का इंतजार कर रहा था उससे सिलिब्रेट करने का इंतजार कर रहा था उस समय गांधी उस मुख्य मैदान से मुख्य जगह से नदारत थे दिल्ली से नदारत थे जहां पे स्वतंता का हस्तांतरन स्वतंता दिवस के अवसर पर अंग्रेज सरकार द्वारा भारत को स्वतंता हस्तांतरित करना था गांधी समय वहां नहीं थे वे उपवास में थे हिंदू मिसल्मानों की एकता को लेकर उपवास में थे उन्होंने हिंदूओं से ये वादा लिया सिक्षों से वादा लिया कि वे मुसल्मानों की रक्षा करेंगे और ऐसा वादा लेने के बाद ही उन्होंने पौास तोड़ा आखिर हिंदूओं से वादा क्यों क्योंकि हिंदू मिजॉरिटी में थे वे बहुल थे जन संख्या बहुल हिंदूओं की थी तो इसलिए गांधी की सोच थी कि हिंदूओं को धैरे रखना होगा और हिंदूओं के द्वारा ये दिये सुनिश्चित किया जाए कि ये मार काट उनकी तरफ से नहीं होगी मुसल्मानों को संख्या मिलेगा तो ये सामप्रदाइक्ता की आग थोड़ी से रुकेगी लेकिन दुरभाग्य से सामप्रदाइक्ता का जो दानों था उसने गांधी जी के इन मूलियों को कोई महतु नहीं दिया गांधी जी का उपवास एक सिंबल था उनकी चिंता का एक प्रतीक था उनकी चिंता का इतने बड़े उत्साओ स्वतंता दिवस के उत्साओ को छोड़कर जो व्यक्ती जिसने स्वतंता पाने के लिए इतने वर्ष्वयम संघर्ष किया इतने वर्ष जेल गये वह अब 77 दिवस के दिन संप्रदाइक्ता की लड़ाई लड़ा है संप्रदाइक्ता से लड़ाई लड़ा है और यही संप्रदाइक्ता का जो दानों है इसने गांधी जी के जीवन मुल्यों को कोई महत्व नहीं दिया गांधी जी की नीतियों से ख्युब्ध होकर नाराज होकर नाथू राम गोट से नामे के एक व्यक्ति 30 जनवरी 1948 को उस शाम को बिरला मंदिर के प्रांगण में गांधी जी की गोली मार कर हत्या कर देता है नाथू राम गोट से 30 जनवरी 1948 बिरला मंदिर का प्रांगण संध्या का समय और वहाँ पर तीन गोलियां चलाता है और गांधी की हत्या हो जाती है गांधी के उसूलों की हत्या हो जाती है गांधी जी के देश इस दिहावसान से, मृत्यू से, हत्या से, देश में निश्चित रूप से बहुत अफसोस, विशाद, शौक सब हुआ लेकिन साम प्रदाइकता का जो दाना था वो भी थोड़ा शान्त हुआ लेकिन राष्ट पिता महत्मा गांधी और जिसे जनता के प्यारे बापू के नाम से भी कहते थे उनकी बली लेकर ही वो शान्त हुआ अर्थात, कहने का ताद पर ये कि ततकाली भारत में जब सम्विधान को लेकर विचार विमर शुरू हुआ था एक फार्मल तरीके से उस दौरान साम प्रदाइकता की आग चारों और फैली थी इतनी ज़्यादा साम प्रदाइकता की आग थे कि गांधी भी उसमें ज्छलत गय थे गांधी भी उस साम प्रदाइकता की आग को बजहने की प्रात्मिक्ता देने लगे वो पुआस किया परिणाम कुछ सार्थक नहीं हुआ एक शुब्ज व्यक्ति ने उन्हें 30 जन्वरी 48 को गोली मार कर उनके हत्या कर दी गांधी तो गय उनके जाने के बाद साम प्रदाइक दंगों में निश्चत रूप से काफी कमी आई लेकिन गांधी तो चले गय थे यह साम प्रदाइक दंगों ने गांधी की भी बली ले ली तो यह पहली समस्या थी ततकालीन भारत में जब सम्विधान निर्माता सम्विधान निर्माण की प्रक्रिया में लगे हुए थे सम्विधान निर्माण के दौरान देश में पसरी हुई समस्याओं में दूसरी बहुत अहम समस्या राजनेतिक एकी करण की राजनेतिक एकी करण की अर्थात भारत को एक रखने की यदि हम भारत के इतिहास पर जाएं तो भारत के नक्षे को देखते हुए आप समझ जाएंगे कि दक्षिन का खेत्र भारत का हिस्सा और प्राचीन काल से रहा होगा क्योंकि दक्षिन के खेत्र तीन और समुद्र से घिरा है और समुद्र से समुद्री रास्ते से कोई हमले विशेश नहीं गुए कोई हमले नहीं गुए तो दक्षिन का हिस्सा तो भारत का रहा होगा ये उत हम अखंड भारत की बात करें तो उसका आकार बहुत बड़ा है उसका आकार बहुत बड़ा है जिसमें अफगानिस्तान भी आता है पाकिस्तान तो भारत का हिस्सा था ही यहां म्यानमार को भी बांगला देश तो भारत का हिस्सा था ही और उपर के कुछ और खेतर यह एक जब अंग्रेजी शासन आया और अंग्रेजों ने 1857 की कुरांति के बाद जब अंग्रेजी संसद ने भारत की सत्ता सम्हाली और इस्ट इंडिया कमपनी को शासन से पजच्युत किया तो उस समय जो भारत का नक्षा देखें 1859 का नक्षा जिसमें पाकिस्तान और बांग्लादेश मिला हुआ है भारत में इसमें उत्तर भारत में इस्थितियां कुछ भिन थी कहने को तो वो अंग्रेजी सासन के वाइस रॉय और एक जंडे के अंतर गतिये पूरे देश का सासन चला दो सौवर्श लेकिन गहराईप से देखा जाये तो इसके अंदर के कई खित्र अपने तहीं स्वतंत्र थे अंग्रेजों की गुलामी स्विकार कर लिये थे अंग्रेजों को कर देना स्विकार कर लिया था अंग्रेजों की सेवा करना स्विकार कर लिया था लेकिन अपने तहीं स्वतंत्र थे ब्रिटिश भारत का लगभग एक तिहाई भूभाग आप देखेंगे इस नक्षे में ऐसे नवाब और राजवाणों से नियंत्रित था जिन्होंने ब्रिटिश ताज की अधीनता को स्विकार कर लिया था ताज की अधीनता ये क्या थे कुछ राजवाडे कुछ ऐसे खेतर जिन्होंने अधीनता स्विकार कि इनकी संख्या 600 क्या स्पास थी ऐसे रजवाडों की संख्या जा ऐसे भू खेतरों की संख्या जिसमें ये इतना बड़ा विशाल का दिखने वाला देश बटा हुआ था कितने जो वास्तविक संख्या है पांच सौ बासट देशी रियासतें कितनी 562 स्वतंतरता प्राप्ति के समय पांच सौ बासट देशी रियासतें थी जिन्हें अंग्रेजी सत्ता ने ये स्वतंतरता दी थी कि या तो वे भारत में शामिल होएं या पाकिस्तान में शामिल होएं और या अपना स्वयम स्वतंतर अस्तित्व बनाएं रखें दोनों में से अलग रहें अंग्रेजों का तो काम ही था कि तोड़ो और शासन करो तो जाते जाते भी वो ये खेल खेल गए और उन्होंने इन राजवारों को यहां के नवाबों को, यहां के शासकों को, राजवाओं को इस बात की छूट दी कि भई जब तक आप लोग हमारे साथ थे हम दोनों ने संबंद बखूबी निभाए आपने हमें पूरा सहयोग दिया उस सहयोग और संबंद को निभाने की एवज में हम आपको इस बात के निर्णे लेने की स्वतंता देते हैं कि आप भारत में शामिल होएं स्वतंता के बाद या पाकिस्तान में शामिल हों और या अपना सुतंतर अस्तित बनाय रखें इन दोनों में किसी में भी शामिल ना हो ये तो एक बहुत बड़ी समस्या थी आप कल्पना कर सकते हैं कि बहुत सारे रियास्तों ने सोचा होगा कि अब हम सुटंत्र ही रहे चले आए ना भारत में शामिल हो पाकिस्तान में हो बहुत चे लोगों ने पाकिस्तान में शामिल होने की बात सुची आदी आदी येवकुल मिला कर किसी भी तरह का राजनैतिक एक ही करण नहीं दिख रहा था किसी भी तरह का भारत का नक्षा एक स्थाई नक्षा नहीं दिख रहा था स्वतन भारत के जो पहले उप्रदान मंत्री बने सरदार पटेल जो भारत के ग्रिह मंत्री भी थे उनके उपर ये बहुत अहम जिम्मेदारी आ गई कि इन राजवारों को मनाएं कि वे भारत में शामिल हुएं इन पांसो बासट रियास्तों से अनरोध करें कि वे भारत में शामिल हुएं उन्होंने बड़ा थक प्रयास किया और सदार पटेल बड़ी विलक्षन प्रतिभा के भी थे बड़ी अद्बुस सूजबूच थी उनमें इसी विलक्षन प्रतिभा और सूजबूच का परणाम था कि उन्होंने इस समस्या का निराकरन करने में समाधान करने में सफलता पाई और एक लोहे की तरह थोस लोहे की तरह यदि उन्होंने निश्चे कर लिया था कि मुझे इन रियासितों को भारत में मिलाना है तो थोस लोहे की तरह वे अपने इस निर्णे पर अडिक रहे और उन्हेंने सुनिश्चित किया कि अपने इस लक्ष को पाएं इसलिए सरदार पटेल को लौह पुरुष भी कहते हैं लौह पुरुष सरदार पटेल लेकिन हमने एक बात कहीं कि आपने पाकिस्तान बनाया आपको मुबारक हमें उसमें कोई डखल देना नहीं साते जब बात गिर जाए खटा हो जाए तब गिर जाए तब पीछे आओ वहां तक हमें पीछे बुलाना है नहीं हम बैकर कीख है कोई कहते हैं कि हम आखर पाकिस्तान और हम एक जाए एक हो जाए मैं कहता हूं कि महरबानी करके ऐसी बात न करो वह बैठे रहने दो उससे बहुत लुक्सान है वहां बैठे रहने दो करने दो उनको पाकिस्तान अच्छा बनाने दो पाकिस्तान जब स्वर्ग बन जाएगा हमको उसके ठंडी हवा लगेगी ठीक है अच्छा बहुत दफ़े ऐसा कहा गया कि पाकिस्तान मिचाने के लिए उसको बर्बाद करने के लिए हमारे दुश्मन लोकों ने कांस्पिरसी की है मैं पाकिस्तान के लीदरों को बार बार कहना चाहता हम कि पाकिस्तान का कोई भी दुश्मन हो और कोई भी कांस्पिरसी हो तो पाकिस्तान में पड़ी है बार कोई नहीं है वहाँ पीतर पड़ी है जितने दुश्मन है वहाँ इधर कोई नहीं है लेकिन यज़र यह हमारी आँख में दूल भैकने के लिए कोई आवे तो हम कहते हैं कि इस तरह से हम नहीं चलने देंगे ये काम नहीं चलेगा हम हमारा हिंदुस्तान बाकी का है उसको छोड़ जो बाकी हिंदुस्तान को उनका काम करने दो उसमें आप दखलने दो तो हम आपके काम में दखलने देगे तो आप देख लीजिए हमने फैंसला किया तो जितनी चीज थी उस चीज में उदारता से हमने उनको जितना इनका हिस्सा था उससे जादे भी देने के लिए हमने कोशिश की लेकिन जब हमने उनका रुपिया देने का किया उस समय पर हमने कहा कि आपको यदि पॉना सो करोर रुपिया चाहिए और इतना हिस्सा हमारा चाहिए आपका हक हो नहो जादे हम देने के लिए भी तैयार है। लेकिन मैंने लिक्ट के दीया था। कि अधिये रुपिया से बोड़ी चलानी हो कश्मिर मैं तो हम इतरे से रुपिया नहीं देंगे। हाँ तुम्हारे में ताकत हो ले जाओ ठीक है लेकिन हम खुशी से रूपिया तो तब देंगे कि जब ये फैंसला सब हो जाए तो आपका रूपिया है हम उसमें कोई दखल नहीं देंगे कि हमने आपके साथ मिलके एक फैंसला किया तो एक एक तब देंसला कर देंगे सो हुआ योजा हुआ इनके सतत प्रयासों के परणाम श़रूप क्या हुआ कि अधिक तर देशी रियास्ते भारती संग में शामिल हो गए भारत में शामिल हो गई भारत का हिस्सा बनने को तैयार हो गई 15 अगस्ट 1947 की अधी हम बात करें 15 अगस्ट 1947 तो केवल तीन ही ख्षेत्र ऐसे थे जहां पर विवाद बना रहा और बाकी सारे ख्षेत्र भारत में सम्मिलित होने के सहमती दे दिये और वे तीन ख्षेत्र जो विवादित बने रहे वे थे नक्षे में देखिए जूनागर गुजरात में कश्मीर जोसे उत्तर भारत भारत का मुकुट कहते हैं और तीसरा हैदरबाद जो भारत के अंदरूनी अलाके में स्थित है जूनागर तो समुजरी तट के पास है कश्मीर भारत के विलकुल उत्तर में हैं लेकिन हैदरबाद देश के अंदर किसी एक जगा पर तेलंग नाना अंदर प्रदेश में स्थित है याने चारों और वो भारत की भूमी से घिरा हुआ है ये समस्या भी बहुत बड़ी समस्या थी यद्यपी सरदार पटेल ने से सुलजा लिया उनके प्रयासों ने सफलता पाई सफलता दिलाई लेकिन जब सम्मिधान निर्मान एक और चल रहा था या उसकी प्रक्रिया चल रही थी उस दोरान सरदार पटेल और उनकी टीम देश को एक नक्षा देने में लगी हुई थी देश की भौगोलिक सीमाएं बनाने में लगी हुई थी राजवाणों को राजाओं को विबन शर्तों पे मनाने में लगी हुई थी ये कैसे इन राजाओं को भारत में शामिल किया गया इसकी भी गाथा आप पढ़ेंगे तो बड़ी रोचक है अलग-अलग राजाओं के अलग-अलग इच्छाएं थी अलग-अलग अपेक शाएं थी 36 गड़ कि यदि हम बात करें तो जैसा कि नाम से इस पश्ट है यहां 36 किले थे 36 गड़ यहां भी जो रियास्तें थी इन रियास्तों की भी अपनी-अपनी मांगें थी अपनी-अपनी अपेक शाएं थी अपनी-अपनी तरीके थे अपनी बात मनवाने के सरदार पटेल पर दबाव डलवाने के और किस पकार सरदार पटेल ने हर एक रियास्त के साथ बात चीद करके सुनिश्चित किया कि वह भारत में शामिल हों यह स्वाएं में एक बड़ा रोचा कितिहास यहां वापस यदि विश्य में आएं तो दूसरी समस्या राजिनेतिक एकी करण की उस समय चल रही थी यदिपी सरदार पटेल उसे सुलजा रहे थी सुलजाने में सफल हो गया यह भी कुछ इसी तरह पहली समस्या जैसा है सामपरदाइक समस्या चल रही थी लेकिन गांधी की हत्या के बाद समस्या कम हो गई सामपरदाइक दंगे शान्त हो गया पर हमने गांधी को खो दिया यहां हमने सरदार पटेल का पूरा समय देश के एकी करण में लगवा दिया उनकी व्लक्षन पतिबा का उप्योग दूसरे कारियों में शायद और बहतर तरीके से हम कर सकते थे